जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि वी वूजियान रात के समय नाइट हंट के दौरान दोनों गेस्ट के साथ था। यहाँ पर स्पिरिट्स ने कज़न को मार दिया है और मैडम मो को अपने कब्जे में ले लिया है। ये असल में डेमोनिक लेफ़्ट आर्म नाम का डेमन है और अब इन तीनों को डेमोनिक लेफ़्ट आर्म से लड़ना है। डेमोनिक लेफ़्ट आर्म बहुत ज़्यादा ताकतवर है और गुसु क्लैन के ये दोनों वॉरियर इस डेमन को नहीं संभाल पा रहे होते हैं। इसलिए वी वूजियान खुद लड़ाई में भाग लेने का डिसाइड करता है और वो डेमोनिक कल्टीवेशन का यूज़ करके मरे हुए कज़न को और मरे हुए सैनिकों को ज़ॉम्बी बना देता है और उन दोनों ज़ॉम्बी से मैडम मो पर अटैक करवाता है। गुसु क्लैन के ये दोनों वॉरियर समझ नहीं पाते कि आखिर ये ज़ॉम्बी अचानक कैसे आ गए और ये मैडम मो पर अटैक क्यों कर रहे हैं। उन्हें वी वूजियान पर शक जाता है और वो सोचने लगते हैं कि कहीं इसने तो नहीं ज़िंदा किया, लेकिन वी वूजियान अब भी कमज़ोर दिखने वाली एक्टिंग कर रहा था, इसलिए उन्हें लगने लगता है कि वी वूजियान ऐसा कुछ नहीं कर सकता है। अब मैडम मो उन ज़ॉम्बी से लड़ रही होती है, लेकिन मैडम मो अब इतनी ज़्यादा ताकतवर थी कि वो दोनों ज़ॉम्बीज को भी मार गिराती है। अब मैडम मो दोनों वॉरियर्स पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ती है और वी वूजियान समझ आता है कि उसे अब डायरेक्टली लड़ाई में आना होगा, क्योंकि अगर अब वो लड़ाई में नहीं आएगा तो ये दोनों वॉरियर मारे जाएँगे। अब ऐसा सोचते ही वो लड़ाई में आने वाला होता है कि तभी वहाँ गुसु क्लैन के एल्डर आ जाते हैं और वो डेमोनिक लेफ़्ट आर्म को एक ही बार में रोक देते हैं। इन एल्डर्स का नाम हैंग गुआंग है और ये गुसु क्लैन के बहुत ताकतवर एल्डर हैं। अब वी वूजियान मौका पाकर वहाँ से बाहर निकल जाता है, क्योंकि वो अभी इनसे नहीं मिलना चाहता था। वो अपने गधे पर बैठकर जंगल की तरफ़ अकेले नाइट हंट करने लगता है और चलते चलते वो जब घने जंगलों में पहुँच जाता है तो अचानक वो अपने आसपास मंत्रों को नोटिस करता है और उसका गधा तभी एक जाल में फंस जाता है। यहाँ जंगल के अंदर किसी ने हर तरफ़ जाल बिछा रखे थे। वी वूजियान आसपास अब इसको देख ही रहा था कि तभी वहाँ जिन क्लैन का एक वॉरियर आता है और वो अपने जाल में एक गधे को फंसा देखकर निराश हो जाता है, क्योंकि उसने ये जाल ज़ॉम्बीज को पकड़ने के लिए बिछाया था। इस वॉरियर का नाम जिन लिंग है। वी वूजियान आज ही रिबॉर्न हुआ था और आज ही उसने अपने पुराने जन्म से दो क्लैन के वॉरियर्स देख लिए हैं और ये बात उसे बहुत फैसिनेट करती है। वी वूजियान पेड़ के पीछे छुपकर जिन लिंग को देख रहा था और तभी जिन लिंग उसको नोटिस कर लेता है और उसको सामने आने को कहता है। जिन लिंग वी वूजियान को पहचान जाता है और फिर यहाँ से हमें पता चलता है कि असल में मोजुआन या जिन क्लैन का पैट्रियार्क का बेटा है, यानी मोजुआन जिन क्लैन का राजकुमार है। लेकिन क्योंकि मोजुआन से एक कमज़ोर बच्चा था, इसलिए उसे क्लैन से बाहर निकाल दिया था। मोजुआन से फैमिली से बाहर निकाल दिए जाने के बाद मो फैमिली के अंदर आकर रहने लगा था, यानी मोजुआनजे और जिनलिंग भाई भाई हैं। अब जिनलिंग मोजुआनजे से क्योंकि नफरत करता था, इसलिए वो वहाँ से जाने लगता है। लेकिन वी वूजियान इसको देखकर काफ़ी खुश था और वो उसे बात करने के लिए उसे छेड़ने लगता है और कहने लगता है कि तुम मेरे गधे को तो मुझे पहले वापस दे दो।
वी वुजियान बहुत प्यार से बात कर रहा था, लेकिन जिनलिंग गुस्से में उसे निकम्मा कहता है और ये बात वी वुजियान को बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। और वो पलटकर जब उसे ये कह देता है कि क्या तुम्हारी मम्मी ने तुम्हें संस्कार नहीं दिए, तो ये बात जिनलिंग को चुभ जाती है और वो वी वुजियान पर अपनी तलवार से हमला करने लगता है और उन दोनों में अब लड़ाई शुरू हो जाती है। जिनलिंग बहुत अच्छा वॉरियर था, लेकिन वी वुजियान एक डेमोनिक कल्टीवेटर था, इसलिए वो आसानी से अपने मंत्रों की मदद से जिंगलिंग को रोक देता है और अपने गधे को आजाद करवा देता है। जिनलिंग को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो गुस्से में उसे कहता है कि मैं इसके बारे में अपने अंकल को जरूर बताऊंगा। वी वुजियान समझ नहीं पाता कि आखिर ये अपने पापा को ना बताकर अपने अंकल को क्यों बताएगा और वो उससे ये पूछता है कि आखिर तुम्हारे अंकल कौन है। अब उसके ऐसे पूछते ही वहाँ उसके अंकल आ जाते हैं। इनका नाम जियांग चैंग है और ये जिनलिंग के मास्टर भी हैं और जिनलिंग इन्हीं के साथ नाइट हंट पर आया था। वी वुजियान चुपके से अपने मंत्रों को वापस लेता है, लेकिन जियान चैंग उसके मंत्रों को देख लेता है और उसके मंत्रों को अपने पास बुलाकर पता लगा लेता है कि ये डेमोनिक कल्टीवेशन का मंत्र है। जिनलिंग को वी वुजियान के ऊपर बहुत गुस्सा आ रहा था और वो इसकी टांग तोड़ना चाहता था, लेकिन जियान चैन उसको सिर्फ टांग ना तोड़कर जान से मारने को कहता है और कहता है कि जो डेमोनिक कल्टीवेशन करता है उसको मौत ही मिलनी चाहिए। वी वुजियान समझ नहीं पा रहा था कि उसको क्या करना चाहिए, क्योंकि अगर वो अब लड़ाई करता है तो जो उसका हाल पिछले जन्म में हुआ था वही हाल उसका इस जन्म में हो जाएगा। वो इससे पहले कि कुछ सोचता जिनलिंग उस पर अटैक कर देता है, लेकिन तभी वहाँ गुसु क्लैन का एल्डर अपने उन दोनों डिसाइपल्स के साथ आ जाता है और वो वी वुजियान को बचा लेता है। इस एल्डर का नाम हैंगुआंग है और ये जिन चैंग को समझाते हैं कि ऐसे हर जगह जाल बिछाने से नॉर्मल कल्टीवेटर्स को दिक्कत हो सकती है, इसलिए तुम्हें अपने जाल को हर जगह नहीं बिछाना चाहिए। अब ये सुनकर जिन क्लैन के लोगों को बहुत गुस्सा आ जाता है और तभी जिन क्लैन के सैनिकों को पता चलता है कि गूसू क्लैन के वॉरियर ने उनके महंगे महंगे जाल तबाह कर दिए हैं। ये सुनकर जिन लिंग आग बबूला हो जाता है और वो अपनी तलवार निकाल लेता है। अब ऐसा लग रहा होता है मानो जिन क्लैन और गुसू क्लैन के बीच लड़ाई होने वाली है, लेकिन तभी जिन चैन जिन लिंग से अपनी तलवार नीचे रखने को कहकर कहता है कि इसमें गुस्से वाली क्या बात है, यानी वो गुसू क्लैन से लड़ाई नहीं करना चाहता है और वो मैनर दिखाते हुए उनसे माफी मांगता है। गुसू क्लैन का एल्डर बहुत खुश होता है और क्योंकि गुसू क्लैन एक एटिकेट्स वाली क्लैन थी, इसलिए हैनगुआंग उसे उसके जाल के पैसे भी रिफंड कर देता है। अब जिन शैंग वहां से जाने लगता है और जिन लिंग को डांट कर कहता है कि अगर तुम अब आगे से नाइट हंट में ऐसी ही परफॉर्मेंस दिखाओगे तो तुम्हें आगे से मेरे पास आने की कोई जरूरत नहीं है।
अब इससे पहले कि जिन चैंग वहाँ से जाता, हैंग वैंग जिन चैंग को लेफ़्ट डेमोनिक आर्म के बारे में बताता है और कहता है कि आज उसने तीन लोगों को मार दिया है और आज मैं उसे पकड़ने ही वाला था कि एंड मौके पर वो मेरे हाथों से भी बचकर भाग गया। जिन शैंग क्योंकि बहुत एरोगेंट नेचर का था, इसलिए वो हैंग वैंग का मज़ाक उड़ाते हुए कहता है कि क्या गुसु क्लैन के एल्डर्स भी अब डेमन्स को मार पाने में असमर्थ हो गए हैं। गुसु क्लैन के वॉरियर्स को ये सुनकर गुस्सा आ जाता है, लेकिन हैंग वैंग अभी भी पेशेंस और पीस में था और वो शांत रहकर आगे की बात कहता है और उसको गाँव वालों को अलर्ट करने को कह देता है। अब वहाँ से वो सभी चले जाते हैं और जाते जाते हैंग वैन वीवूजियान को देखता है और वीवूजियान भी उनको देखकर ग्रीट करता है और दोनों एक दूसरे को अलविदा कर देते हैं। पिछले जन्म में गुसु क्लैन का यही एल्डर वीवूजियान के पीछे हाथ धोकर पड़ा था, लेकिन अब इस जन्म में वीवूजियान इससे दुश्मनी नहीं लेना चाहता है और अब इस जन्म में वो हैंगवैंग के मन में अपने लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर क्रिएट करना चाहता है। अब दोनों एल्डर्स के जाने के बाद वहाँ तभी दोनों क्लैंस के वॉरियर्स आ जाते हैं और वो आपस में बहस करने लगते हैं। असल में ये एरिया गुजू क्लैन के नाइट हंट के लिए था, लेकिन जिनलिंग अभी भी यहाँ से नहीं जा रहा था। असल में जिनलिंग के साथ हमेशा से बहुत बुरा हुआ है और जैसा वो आज है उसमें उसकी कोई गलती नहीं है। जिनलिंग जब पैदा हुआ था, तब उसके मम्मी और पापा को किसी ने तुरंत मार दिया था। जिनलिंग बचपन से ही अनाथ था और वो अपने अंकल के पास रहता था, लेकिन उसके अंकल उसे कभी प्यार नहीं देते हैं। अभी अभी वीवूजियान ने जिनलिंग के मम्मी के बारे में अब शब्द बोले थे और अब वीवूजियान को रिग्रेट होने लगता है और वो सोचने लगता है कि आखिर वो किसी अनाथ को ऐसे कैसे कह सकता है। वही वो वॉरियर्स आपस में लड़ते लड़ते अपनी स्वॉर्ड फाइट पर आ जाते हैं और गुसु क्लैन का एक वॉरियर गलती से उसे धक्का दे देता है, जिससे जिनलिंग एक खाई में जाकर गिर जाता है। वो लोग जिनलिंग को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते हैं, इसलिए वो तुरंत उसको बचाने के लिए उसके पीछे जाने लगते हैं। ये खाई असल में एक गुफा है और इस गुफा में आने पर उन्हें यहाँ एक बहुत बड़ी मूर्ति दिखाई देती है और यहाँ अचानक उसके सामने जिनलिंग आ जाता है और वो उन्हें डरा देता है। जिनलिंग असल में उस गुफा के बारे में जानता था और यहाँ वो सारी लाइट जला देता है। गुसु क्लैन के वो वॉरियर उस मूर्ति को देखते हैं और उनमें से एक वॉरियर मूर्ति की आँखों को हिलते हुए नोटिस करता है और वो ये बात जिनलिंग को भी बताता है। लेकिन जिनलिंग उसकी बात पर यकीन न करते हुए उसका ही मज़ाक उड़ाने लगता है। वो एक दूसरे से बात कर ही रहे थे कि अचानक आसपास की सभी लाइट जलने लगती है और तभी मूर्ति का हाथ उन पर अटैक कर देता है। वो कैसे ना कैसे करके उस हाथ से बचते हैं और वो समझ जाते हैं कि इस मूर्ति के अंदर स्पिरिट है और वो उस मूर्ति से लड़ने के लिए आगे बढ़ जाते हैं और फिर यही एपिसोड खत्म हो जाता है।